Hello friends, welcome back to my channel. आइए आज हम एक झटपट रेसिपी बनाते हैं, आलू की रसे वाली सब्ज़ी, जो कि नाश्ते में पराठे या पूरी के साथ बहुत अच्छी लगती है, या फिर कभी झटपट से कुछ बनाना हो, कोई और सब्ज़ी ना हो तो फटाफट से ये तैयारी कर सकते हैं हम इसकी। तो इसके लिए हमें चाहिए 2 टमाटर, थोड़ी सी हरी मिर्च और 5 उबले हुए आलू।
आलू की मात्रा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और उसी हिसाब से टमाटर की मात्रा कम ज़्यादा हो जाएगी। अब हमें आलूओं को अपने हाथों से तोड़ लेना है, इन्हें हमें कट नहीं करना क्योंकि ये तोड़े हुए ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और उधर बस टमाटर को हमने बारीक बारीक चॉप कर लेना है। तो इतना भी कोई तामझाम नहीं है इसमें। एक तो ये काम बहुत ही जल्दी हो जाता है, बड़ी जल्दी ये रेसिपी बन जाती है और आपको इसमें बहुत ज़्यादा कोई मसाले या कोई और चीज़ें इकट्ठी नहीं करनी पड़ती। जब कुछ समझ ना आए कि क्या सब्ज़ी बनाएं तो बच्चों को aloo poori बहुत पसंद आती है, तो इस तरह की रसे वाली हम सब्ज़ी बना सकते हैं। तो इधर हमारे टमाटर कट गए हैं, हरी मिर्चें भी बारीक काट ली हैं और 1 इंच का हमने अदरक का टुकड़ा ले लिया। इसको भी बिल्कुल बारीक काट लें। अदरक से एक बड़ा ही अच्छा सा हल्का सा तीखापन आ जाता है सब्ज़ी में। तो बस तड़के की हमारी तैयारी हो गई है। यही चीज़ें चाहिए हमें मसाले के लिए। तड़के के लिए हम देसी घी यूज़ करेंगे 2 टेबलस्पून। इसे गरम करके इसमें 1 चुटकी हींग डाल देंगे और ये जैसे ही भुन जाएगी इसके अंदर हम थोड़े से कड़ी पत्ते डाल देंगे। आपको ना पसंद हो तो कड़ी पत्ते अवॉइड कर सकते हैं आप, लेकिन इसका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त लगता है इसमें। और अब हम इसमें आधा चम्मच ज़ीरा ऐड कर देंगे और उसे चटकने देंगे। और उसके बाद हम आधी चम्मच लाल वाली राई ऐड कर देंगे इसमें और उसे भी चटकने देंगे। जैसे ही ये सब हो जाएगा तो उसके साथ ही हम हरी मिर्च और अदरक जो हमने काट के रखा है उसे ऐड कर देंगे और उसे भी थोड़ा भून लेंगे घी में। और जैसे ही ये थोड़ा भुन जाएगा इसमें हमने थोड़ी सी धनिया पाउडर, 1 चम्मच करीब धनिया पाउडर ऐड करनी है इसमें और इसको भी हमने भून लेना है तड़के में। अब हम हल्दी पाउडर डालेंगे आधा टीस्पून और लाल मिर्च पाउडर भी आधा टीस्पून ही डालेंगे। आप अपने स्वाद के हिसाब से लाल मिर्च डालिएगा क्योंकि हरी मिर्च भी डली हुई है पहले। और उसके बाद हमने कटे हुए टमाटर ऐड कर देने हैं और बस इसको हमने भूनना है। और टमाटर डालते ही हम इसमें नमक ऐड कर देंगे ताकि वो जल्दी से भुन जाए।
बस इसके बाद हमने इसको चलाते रहना है थोड़ा सॉफ्ट होने तक। और आप चाहें तो इसे ऑयल में भी बना सकते हैं। मैं थोड़ा कम घी या ऑयल यूज़ करती हूँ, तो आप इसमें घी या ऑयल थोड़ा और ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये नीचे ना लगे इसलिए मैंने थोड़ा पानी ऐड कर दिया और बस थोड़ा सा ढका है इसे। अब ये मसाला जो है हमारा तैयार है। इसमें हम अब उबले हुए आलू जो हमने काट के रखे थे, जो तोड़ के रखे थे हाथों से, बस उन्हें ऐड करने का टाइम आ गया है। अब इन्हें ऐड कर देते हैं और अच्छी तरह से मसाले में इसे मिक्स कर लेंगे। सारा मसाला इस पे लिपट जाए इस तरह से। अब मसाला जो है अच्छी तरह आलूओं पे कोट हो चुका है। इस वक्त मैंने एक कटोरी पानी इसमें ऐड किया। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि ये बनने के बाद जब थोड़ा ठंडा हो जाएंगे तब भी ये थोड़े गाढ़े हो जाते हैं। तो इसके बाद हम ये करेंगे कि इसको ढककर थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। इसको ढककर पकाने के बाद थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसके बाद ये तैयार हो जाते हैं। ये देखिए हमारी ग्रेवी जो है कितनी बढ़िया बन रही है।
पानी डालने के बाद 5 से 7 मिनट ही लगते हैं इसे पकने के लिए। ढककर पकाएंगे और जैसे ही मुझे लगा कि पानी कम है तो मैंने पानी थोड़ा और गर्म पानी ऐड कर दिया इसमें।
5 से 7 मिनट तक पकने के बाद हम गैस को ऑफ़ कर देते हैं और सब्ज़ी की शक्ल कुछ इस तरह की है। आप देख सकते हैं ग्रेवी और आलू अच्छी तरह एक जान हो चुके हैं। अब थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है हमने, और आप चाहें तो कसूरी मेथी भी थोड़ी सी हाथ पे रगड़ कर इसमें ऐड कर सकते हैं। मेरे पास इस वक्त अवेलेबल नहीं थी तो मैंने नहीं डाली है इसमें। अब हम इसे गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ। हरा धनिया बारीक बारीक काट के इस पर छिड़क दीजिए और अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और बस तैयार हो गई पूरी के साथ खाने वाली आलू की रसेदार सब्ज़ी।
आप चाहें तो इसे नमक अजवाइन के पराठों के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए डिश आउट कर लेते हैं हम सब्ज़ी को। और ये बड़ी बढ़िया लगती है सुबह सुबह के नाश्ते में।
तो आप लोग बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये झटपट सी रेसिपी, बहुत ही जल्दी तैयार होने वाली।
और बच्चों की तो ये मन भावन है, पूरियों के साथ सब बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो अगर बच्चों को खुश करना हो तो aloo poori या चना पूरी बहुत ही मज़ेदार लगता है नाश्ते में। तो आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको कैसी लगी ये सब्ज़ी। अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर अपने रिव्यूज़ दीजिएगा और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना ना जाइएगा और बेल आइकन पे भी प्रेस कीजिएगा ताकि
लेटेस्ट रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो आप लोग भी तैयार हो जाइए aloo poori खाने के लिए। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। आप सबका मेरी वीडियोस को देखने का तहे दिल से शुक्रिया।